हेलो दोस्तों, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है हमारे youtube channel में। हमने यहाँ पर आधा कप मक्की ले ली हूँ। एक कच्ची मक्की है, इन्हें सारे दाने निकाल के एक जार में डाल देंगे। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। हमने आधे कप मक्की ली है और इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो मसालों में हम डाल रहे हैं पाँच सात लहसुन और दो तीन हरी मिर्च, जितना तीखा खाते हैं। लहसुन के छिलके हटाए नहीं है, लहसुन छिलके सहित डाले हैं, इससे भी बहुत ही अच्छी बनती है छिलके के साथ भी। अगर आप खाते हैं तो आप डालिए, वरना स्किप कर सकते हैं। हमने लहसुन के छिलके नहीं हटाए हैं। इसमें आठ दस काली मिर्च डाल देंगे और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम जीरा डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर नमक वगैरह डाल सकते हैं, लेकिन हम नहीं डाल रहे हैं। अब यहाँ पर हमने दो तीन चम्मच पानी डाल देंगे, क्योंकि मक्की सूखी हुई है, हमें इसे पीसना है। तो बस अब चलते हैं इसे ग्राइंड में डाल के अच्छी तरह से इन्हें पीस लेंगे। बिल्कुल इसका पेस्ट नहीं बनानी है, इसे दाने दाने रखनी है, थोड़े मोटे मोटे। तो देखिए यहाँ पर सारे हमने ग्राइंड कर लिए हैं। अब इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो एक बर्तन में हमने निकाले हैं, बहुत इसको खड़ा भी नहीं है और बहुत बारीक पेस्ट भी नहीं बनाए हैं, इसलिए हमने सिर्फ दो तीन चम्मच पानी डाले हैं ताकि ये अच्छी तरह से मिल जाए। तो देखिए सारे निकाल लिए हैं दाने दाने बस। और इसी मक्की से हमने बहुत ही अलग और बहुत Tasty recipe बनाएंगे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने दो प्याज ले लिए हैं, प्याज आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। प्याज हम छोटे लिए हैं, दो मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए हैं और इसे लंबे लंबे कट कर लेंगे। और सारे प्याज को कट करके उसको हाथों से रगड़ लेंगे ताकि जो प्याज के सारे लच्छे हैं वो अलग-अलग हो जाएं सारे प्याज। तो हाथों से इसे अच्छी तरह से मसल लेंगे ताकि सारे प्याज अलग-अलग हो जाएं। तो देखिए सारे प्याज अलग-अलग हो चुके हैं। अब इन प्याज को हम जो ग्राइंड करके मक्की रखे थे उन उसी में डाल देंगे और उसमें अब डालते हैं कुछ मसाले, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। तो बस अब इसमें डाल देंगे चम्मच से आधा चम्मच से थोड़ा सा कम, जितना हमारी मक्की है उसी हिसाब से डालेंगे। थोड़ी हल्दी, नमक डाल दिए हैं, चाट मसाला डाल दूँगी और हरी मिर्च पहले हम ग्राइंड किए थे तो मिर्च उसी हिसाब से डालेंगे, तीखा जितना आप खाते हैं। थोड़ी सी लाल मिर्च डाल देंगे। और यहाँ पर हमने छोटी चम्मच से दो चम्मच बेसन डालेंगे। बेसन ज़्यादा नहीं डालेंगे, बेसन सिर्फ बाइंडिंग के लिए डाल रहे हैं, बहुत ज़्यादा बेसन नहीं डालेंगे, सिर्फ दो चम्मच ही बेसन डाले हैं और इन्हें अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर पानी वगैरह की ज़रूरत पड़ेगी तो बाद में डालेंगे, अभी हम कुछ नहीं डाल रहे हैं क्योंकि प्याज में भी थोड़ी बहुत मॉइस्चराइज़र पानी होती है और जो हम ग्राइंड किए थे मक्की उसमें भी हम दो तीन चम्मच पानी डाले थे, तो शायद हमें पानी की ज़रूरत ना पड़े। अच्छी तरह से पहले मिला लेंगे और बेसन अब ज़्यादा नहीं डालेंगे, इसी के साथ अच्छी तरह से मिला लेंगे।
तो आपको पता लग गया होगा कि हम क्या बना रहे हैं। तो बस अच्छे से मिला लेंगे हाथों से, इसे हल्के हल्के हाथ से मिलाएंगे ताकि जो प्याज वगैरह हैं वो ज़्यादा मैश ना हो। तो देखिए सारे अच्छी तरह से मिल चुके हैं। अब इसमें हमें पानी की भी ज़रूरत नहीं पड़ी और बेसन की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। इन्हीं चीज़ों से हमारी जो बाइंडिंग थी अच्छी तरह से बाइंडिंग हो गई है और अच्छी तरह से मिल चुकी है। तो देखिए सारे हमारे तैयार हो गए हैं। तो बहुत ही अच्छी और बहुत ही अलग रेसिपी लेके आई हूँ, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो अगर आप कभी मक्के के पकौड़े नहीं खाए हैं तो आप एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा। तेल पहले से गर्म होने के लिए रख दिए हैं और इसमें आप छोटे बड़े जितना जैसे चाहे वैसे बना सकते हैं। तो हमने छोटे छोटे पीस डाले हैं, बहुत बड़े भी नहीं हैं, बहुत छोटे भी नहीं हैं और इसमें डाल दिए हैं। लंबे लंबे प्याज जो होते हैं बहुत अच्छे लगते हैं। तो आप जब भी बनाए पकौड़े तो लंबे प्याज ज़रूर डालिए और एक साथ जितनी आएगी उतने के डाल देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम कर दिए हैं और मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छी तरह से पकने देंगे। दो तीन मिनट के बाद इन्हें पलटेंगे, क्योंकि जब नीचे से अच्छे से सिक जाएगी तभी हम इसे पलटेंगे। बहुत से लोग पकौड़े जब बनाते हैं तो उसमें एक दो चम्मच मक्की का आटा डाल देते हैं या चावल का आटा डाल देते हैं, इससे बहुत क्रिस्पी बनेगी, बनती है जो पकौड़े होते हैं। तो आज हमने मक्की के ही, मक्की के दाने से ही पकौड़े बनाए। अगर आप कभी नहीं बनाए हैं, नहीं खाए हैं तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि मक्कियों का सीज़न चल रहा है। तो हम सोचे चलो आज आपको पकौड़े खिलाते हैं मक्की के। तो देखिए नीचे से अच्छी से सीख चुकी है। अब हम इसे टर्न कर देंगे और इधर भी अच्छी तरह से एक दो मिनट के लिए अच्छी तरह से पकाएंगे। तो बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही क्रंची बनी है। देखिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा था, फटाफट से ये पकौड़े तैयार हो गए, क्योंकि इसमें ज़्यादा बेसन नहीं हम डाले थे और प्याज था, मक्की पहले से ऑलरेडी मक्की थी, तो बहुत जल्दी बनी थी पकौड़े। ज़्यादा टाइम नहीं लगा था, तीन से चार मिनट के अंदर बन गए थे। कलर भी देखिए कितने प्यारे हुए हैं और अच्छी तरह से बन चुकी है। एक टन हमने बना ली है। अब बस इन्हें बाहर निकाल लेंगे, एक टिश्यू पेपर पर रख देंगे, जो इसमें एक्स्ट्रा तेल है वो निकल जाएगी। तो ऐसे हमने सारे निकाल लेनी है और जो हमारे और भी जो बचे थे उनको भी इसी तरह से हमने फ्राई कर लेनी है। तो देखिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा था, फटाफट से पकौड़े बन रहे थे। अगर आपके घर में कोई अचानक से आ जाता है, अगर आपके पास चीज़ें नहीं हैं तो आप इसे बहुत पाँच से दस मिनट के अंदर आप इसे फटाफट से बना के खिला सकते हैं और उनको पता भी नहीं लगेगा कि आपने किस चीज़ की पकौड़े बनाए हैं। सच में खाते वक्त नहीं पता लग रहा था कि मतलब हमने इसे मक्की के दाने से बनाए हैं। जब हम भी अपने घर में बनाए और लोगों को खिलाएं तो लोगों को पता नहीं लगा कि किस चीज़ का पकौड़े हैं। सिर्फ ये पता लग रहा था हाँ प्याज दिख रहे हैं, बाकी चीज़ें नहीं पता लग रही थी। तो देखिए सारे हमने ऐसे फ्राई करके निकाली हैं और एक प्लेट में डाल के ऐसे सर्व कर देंगे। गर्मा गर्म में ठंडी होने के बाद थोड़ी सी हार्ड हो जाती है, लेकिन गरम गरम खाइए, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही क्रंची और बहुत ही Tasty बनी है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। जब आप बनाएंगे और खाएंगे तभी आपको पता लगेगी कि मतलब कैसी बनी है। तो देखिए हमने सारे एक प्लेट में डाल दी। आधा कप मक्की के दाने से इतने सारे पकौड़े बन के तैयार हो गए हैं।
अब हमने यहाँ पर सर्व कर दिया। आप गर्मा गर्म चाय के साथ खाइए या किसी कोल्ड ड्रिंक वगैरह के साथ खाइए, जैसे आपको खाना वैसे खाइए। तो आप भी एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइए। अभी आपको तोड़ के दिखा देती हूँ। देखिए, ऊपर से कितनी क्रिस्पी और क्रंची है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। अभी आपको तोड़ के दिखा देते हैं। और कलर भी देखिए कितना अच्छा है। इसे हर कोई खा सकता है। गरम गरम तो सब कोई खा सकते हैं। ठंडे होने के बाद जो मक्की होती है थोड़ी सी हार्ड हो जाएगी, लेकिन गरम गरम में बहुत ही Tasty लग रही थी। तो आप भी एक बार मेरे तरीके से बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजिए, हमारे youtube channel को subscribe कर दीजिए। फिर मिलेंगे।